Hello students, welcome back to my channel. हम बात कर रहे थे Class10th के chapter nationalism in India, history का ये चैप्टर है nationalism in India. Last video में मैंने आपको इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन जो है दे दी थी। उसमें हमने किया था कि कैसे जो कॉमन आइडेंटिटी लाने के लिए या बिलोंगिंगनेस लाने के लिए न्यू सॉन्ग, न्यू एंथम्स जो है वो क्रिएट किए गए थे। अब ये कॉन्सिक्वेंसेस कैसे इमर्ज हुए थे, एंटी कॉलोनियल मूवमेंट क्या थी और कौन कौन सी जो है हमारे देश में जो अलग अलग क्लासेस थी, कैसे वो अफेक्ट हुई थी ब्रिटिशर्स की पॉलिसी से, ये सब मैंने जो है आपको लास्ट वीडियो में बता दिया था। अगर आपने वो चैप्टर की, इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर इस चैप्टर की इंट्रोडक्शनरी वीडियो है, जो फर्स्ट वीडियो है इस चैप्टर की नेशनलिज्म इन इंडिया की, वो आप देख सकते हो। ठीक है, अब करेंगे बात हम First world war की। ये सेकंड टॉपिक है। इसमें हम इस चैप्टर, इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, ईयर आफ्टर 1919, 1919 के बाद के जो ईयर्स थे उनमें क्या हुआ था, इनकॉर्पोरेटिंग न्यू सोशल ग्रुप्स, नए सोशल ग्रुप्स आए थे, new social groups incorporating and developing new modes of struggle, new modes of struggle. किस आ, किस ईयर की बात करें हम, आफ्टर 1919 की। 1919 के बाद के ईयर्स में कुछ न्यू सोशल ग्रुप्स आए और जो है न्यू मोड्स ऑफ स्ट्रगल जो है होनी शुरू होगी। ठीक है, नए नए स्ट्रगल करने के नए नए मोड्स जो है, किस तरह से स्ट्रगल की जाए, किस तरह से ब्रिटिश को अपोज किया जाए, वो सारी चीज़ें जो है 1919 के बाद जो है आनी शुरू होगी। ठीक है, अब हम बात करेंगे बिफोर the 1919। पहले हम ये देखेंगे कि 1919 के जो पहले ईयर्स थे उनमें ऐसा क्या हुआ था जो कि न्यू सोशल ग्रुप्स बने और न्यू मोड्स ऑफ स्ट्रगल आए, कैसे आए, कैसे ये सब जो है घटित हुआ। तो ये पढ़ेंगे हम 1913 से लेके 1980 के बीच में क्या हुआ था, मतलब इनसे इस ईयर से पहले की बात करेंगे हम पहले। ठीक है, तो first world war first world war हुई जिसके वजह से क्या है, created a new economic and political situation. World war first होने से हमारे ऊपर काफ़ी असर पड़ा उसका। ठीक है, जिससे क्या है कि न्यू इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन क्या थी, इमर्ज हो गई थी। एक आर्थिक और राजनीतिक सिचुएशन इमर्ज हुई। वो राजनीतिक और आर्थिक जो सिचुएशन थी, व्यवस्था थी उस समय, वो कैसी थी, उस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, जिसे आप स्टार्ट करते हैं। Huge increase in defence expenditure. जो डिफेंस एक्सपेंडिचर, जैसे वॉर में आपको पता है कि काफ़ी सारा उसमें रसद पानी लगता है, एनिमेशन लगता है, सोल्जर लगते हैं, मतलब उसमें काफ़ी सारा खर्च होता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, huge increase in defence expenditure. अब डिफेंस में क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें एक्सपेंडिचर, पैसा लगने लगा। ठीक है, उसमें क्या है, मनी लगने लगी, वो उसकी जो मात्रा थी वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी। Huge increase in defence expenditure. Expenditure क्या होता है, जो हम किसी चीज़ पर कोई खर्चा करते हैं, एक्सपेंडिचर। ठीक है, एक इनकम होती है, एक एक्सपेंडिचर। इनकम क्या है, जो हमें पैसा मिलता है, एक्सपेंडिचर जो हम खर्चते हैं। तो वॉर के ऊपर काफ़ी सारा जो है खर्च होने लगा था।
उस खर्च को पूरा करने के लिए क्या किया जा रहा था, वॉर लोन लिए जा रहे थे, इंक्रीजिंग टैक्सेस, टैक्स जो थे उनको बढ़ा दिया गया था, कस्टम ड्यूटीज वर राइज, ठीक है, कस्टम ड्यूटी लगा दी गई थी, और इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस, और इनकम टैक्स को इंट्रोड्यूस कर दिया था, ठीक है। ये याद रखना, पहला क्या किया था, वॉर लोन लिए थे, उसके बाद इंक्रीज टैक्सेस, टैक्स इंक्रीज कर दिए गए थे। Number three, custom duty were raised, custom duty जो थी कर थे वो बढ़ा दिए गए थे, और इनकम टैक्स जो था वो लगा दिया गया था। मतलब ये क्या है, जो पैसा है वो पैसा कहाँ से आता है, कॉमन पीपल से, तो उनके ऊपर जो है वो पूरा बर्डन जो है चला गया था। उसके बाद क्या किया इन्होंने, प्राइस इंक्रीज, जो एसेंशियल गुड्स थी, चाहे चाहे वो फूड हो, चाहे वो आ, किसी भी तरह की जो एसेंशियल गुड्स थी, उसका जो प्राइस था ब्रिटिश ने इन जो है राइज कर दिया था, इंक्रीज कर दिया था बिटवीन 1913 टू 1980, ठीक है। ये आपका होगा फिफ्थ पॉइंट। तो इन सब कारणों की वजह से जो है extreme hardship for the common people, अब जो आम लोग थे, साधारण लोग थे, उनको जो है एक्सट्रीम हार्डशिप, बहुत ही तंगी का जो है सामना करना पड़ा, ठीक है। जैसे मैं आपको बता दूं कि अगर एकदम से आप आपके ऊपर जो है काफ़ी सारे खर्चे आ जाए तो आपको जो है वो उनको मैनेज करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही एक तो टैक्स इंक्रीज कर दिए गए थे, न्यू टैक्स लगा दिए गए थे, और उसके बाद जो प्राइस था गुड्स का उनको भी इंक्रीज कर दिया गया था बिटवीन 1913 एंड 1918, जिसकी वजह से क्या है extreme hardship for the common people, जो आम लोग थे, साधारण लोग थे, उनको जो है काफ़ी तंगी का जो है हार्डशिप का सामना करना पड़ा, राइट। उसके बाद एक कारण और था, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है force recruitment, forced force recruitment. Forced क्या होता है, ज़बरदस्ती, किसी के साथ कोई ज़बरदस्ती करना, ठीक है। रिक्रूटमेंट क्या है, उस जिससे मैंने आपको बताया कि First world war हुई थी तो उसमें सिपाहियों की जो है ज़रूरत पड़नी थी, इसलिए जो है जो रूरल एरियाज थे वहाँ से ज़बरदस्ती जो है फोर्स रिक्रूटमेंट जो है आपकी एनसीईआरटी बुक में इसकी डेफिनेशन भी दी गई है आपको पेज नंबर 54 पे। तो फोर्स रिक्रूटमेंट होने लगी, जिससे क्या है रूरल एरिया के जो लोग थे उनमें वाइड स्प्रेड एंगर, वो पूरे तरह से जो है भड़क गए थे कि हम जो है उस वॉर में नहीं जाना चाहते, हम अपने बेटों को या अपने हस्बैंड्स को जो वॉर में नहीं भेजना चाहते, बट वो ज़बरदस्ती जो है फोर्स रिक्रूटमेंट जो है कर रहे थे। रिक्रूटमेंट होता है भर्ती करना, ठीक है। तो ज़बरदस्ती उनको फौज में भर्ती कर रहे थे ताकि वहाँ पे जाके वो जंग लड़ सके, ठीक है। तो जिसके कारण क्या है वाइड स्प्रेड एंगर आ गई, ठीक है। अब आपने दो कारण देख लिए, एक तो क्या है एक्सट्रीम हार्डशिप, ये आपका पहला कारण था, और दूसरा क्या है वाइड स्प्रेड एंगर, ठीक है। ये ऐसी सिचुएशन है जो न्यू सोशल ग्रुप और न्यू मोड ऑफ स्ट्रगल को इमर्ज करेंगी, उनको जन्म देंगी, ठीक है। वो कैसे है, ठीक है, ये आपको दो पॉइंट समझ लगे, एक तो कॉमन पीपल की एक्सट्रीम हार्डशिप हो गई थी, दूसरा क्या है वाइड स्प्रेड एंगर आ गया था बिकॉज ऑफ फोर्स रिक्रूटमेंट। उसके बाद क्या है, एक कारण और था ठीक है, ये सारे कारण थे कि जिस किस वजह से जो है ये न्यू ग्रुप्स बने, न्यू मोड ऑफ स्ट्रगल आए, हम अगेंस्ट क्यों हो गए। तो nineteen, nineteen eighteen to nineteen nineteen and nineteen twenty to nineteen twenty one जो है क्रॉप फेल्ड, किसी कारणवश से जो है, चाहे वो वहाँ पे एपिडेमिक हो गया था या कोई वर्षा के कारण या रेनफॉल के कारण, किसी भी कारण की वजह से वहाँ पे जो है क्रॉप फेल्ड। फेल्ड मतलब ये नहीं कि उसके कम मार्क्स आए थे, नहीं, फेल्ड मीन्स क्या है, उस समय उस दिनों में उस ईयर्स में जो है फसल की पैदावार अच्छी नहीं हुई थी, जितनी प्रोडक्शन फसल से होनी चाहिए थी उतनी प्रोडक्शन नहीं हो पाई, फसल की प्रोडक्शन बहुत ही कम होगी, जिसकी वजह से क्या है शॉर्टेज ऑफ फूड, जिसकी वजह से वहाँ क्या है भोजन की कमी आ गई, शॉर्टेज ऑफ फूड। ठीक है, जैसे आपको पता है इकोनॉमिक्स में करते हो, अगर किसी, किसी गुड्स की प्रोडक्शन कम होती है, डिमांड बढ़ती है तो उसके साथ प्राइस भी बढ़ जाता है। ठीक है, तो प्राइस भी इंक्रीज हो गया था उस समय, शॉर्टेज भी आ गई थी फूड की, जिस वजह से काफ़ी सारे जो लोग हैं, thousands of people were died because of this epidemic and famine. ठीक है, इस वजह से जो है काफ़ी सारे लोग जो है मारे भी गए थे crop failure, food shortage of food की वजह से। ठीक है, सो ये सारे कारण थे, जैसे मैंने आपको लिखा, वॉर नॉन हो गया, इंक्रीज टैक्स हो गया, प्राइस इंक्रीज हो गया, फोर्स रिक्रूटमेंट हो गया, क्रॉप फेल्ड हो गया। These are the reason that is why the new social groups and mode of struggle were emerged. ठीक है, सो एट दिस स्टेज, यहाँ पे आपका लास्ट पैराग्राफ है, at this stage at this stage a new leaders appeared, एक नए जो है नेता न्यू लीडर्स अपीयर्ड हुए and suggested a new modes of struggle, और जिन्होंने क्या है new modes of struggle, struggle means British का अपोज करने के लिए हमें अलग अलग जो है जो है का हमें मोड्स ऑफ स्ट्रगल जो है बताए। अब वो मोड्स ऑफ स्ट्रगल क्या थे, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। महात्मा गांधी के द्वारा जो सत्याग्रह चलाया गया, वो सत्याग्रह का आइडिया क्या था, वो भी एक मोड ऑफ स्ट्रगल था। ठीक है, ब्रिटिश के खिलाफ एक स्ट्रगल, एक उनको अगेंस्ट जो उनके विद्रोह करने का एक हमारे पास मोड था सत्याग्रह। सत्याग्रह के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सो होप ये आपको पूरा टॉपिक और ये वीडियो अच्छी तरह से समझ आ गई कैसे First world war की वजह से जो है न्यू एक न्यू इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन जो है इमर्ज हुई, और उसके बाद जो है न्यू ग्रुप्स और सोशल मोड ऑफ स्ट्रगल आए, और उन सब के रीजंस क्या थे, ये सब हमने यहाँ पे जो है पॉइंट्स में पढ़ लिया है। सो होप ये वीडियो आपको अच्छी तरह से चैप्टर जो टॉपिक समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको कराऊंगा the idea of Satyagraha by Mahatma Gandhi ji. Thank you, thank you very much.